हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल be topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है कि हम आपके लिए ट्यूबवेल ऑपरेटर परीक्षा से संबंधित ट्रेड से संबंधित 2500 मोस्ट इंपॉर्टेंट मिसलेनियस क्वेश्चन का एक सीरीज चला रहे हैं, जिसका आज पार्ट 4 है। इससे पहले मैंने पार्ट 3 तक वीडियो बना चुका हूं। जिन लोगों ने बाकी के पार्ट ना देखे हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी के पार्ट जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल नहीं Subscribe किया वहाँ चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही डेली की टेस्ट सीरीज नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए ट्रेड से संबंधित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, मैगजीन स्टील में मैगजीन की मात्रा कितनी होती है? तो वह है 12% मात्रा होती है मैगजीन स्टील में मैगजीन की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एल्युमिनियम का ऑक्साइड कितने तापक्रम पर पिघलता है? तो वह तापक्रम है आपका 2060 डिग्री सेल्सियस पर एल्युमिनियम का ऑक्साइड पिघलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तांबे का गलनांक कितना होता है? तो वह होता है 1083 डिग्री सेल्सियस होता है तांबे का गलनांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग करते समय वेल्ड और इलेक्ट्रोड के बीच कितने अंश का कोण रखते हैं? 70 से 80 डिग्री कोण तक रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गैस वेल्डिंग में फिलर का रॉड का कार्य है जोड़ की मजबूती बढ़ाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लैप वेल्डिंग ज्वाइंट के फ्लैट पोजीशन में इलेक्ट्रोड का एंगल होता है वेल्ड लाइन से 80 डिग्री कोण और प्रत्येक 45 डिग्री कोण पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एसिटिलीन घुल सकती है एसीटोन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्क्वायर बट वेल्डिंग में रूट गैप छोड़ दिया जाता है वह भेदन प्राप्त करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कांस्य वेल्डिंग तांबा के लिए फिलर रॉड उपयुक्त होगा सिलिकॉन कांस्य फिलर रॉड का। आपका, कांस्य वेल्डिंग में किस प्रकार फ्लेम का प्रयोग होगा? तो वह है ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्टील सेक्शन के जोड़ों को स्थायी जोड़ने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो वह है वेल्डिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग करते समय एसी पूर्ति किसके माध्यम से मिलती है? तो वह है स्टेप डाउन यानी एसी वेल्डिंग ट्रांसफार्मर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कम गलन बिंदु वाली धातुओं की वेल्डिंग के लिए कौन सी ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम प्रयोग की जाती है? वह है न्यूट्रल फ्लेम। और फ्रेंड्स, अगर आप इस क्वेश्चन का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं पब्लिश करने के बाद वीडियो टेलीग्राम में इसका पीडीएफ सेंड कर देता हूं, तो वहां जाके आप पीडीएफ प्रोवाइड ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गैस वेल्डिंग गैस वेल्डिंग विधि में प्रज्वलन गैस कौन सी होती है? तो वह है O2 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वेल्डिंग में कौन सा जोड़ उपयोग नहीं होता है? तो वह है ट्विस्ट ज्वाइंट जोड़ उपयोग नहीं होता है वेल्डिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर वेल्डिंग विधि है फोर्ज या स्मिथ वेल्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ती है तो स्टील का गलनांक क्या हो जाता है? तो वह कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गैस कटिंग एक प्रक्रिया है, वह है रासायनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ती है तो स्टील का ज्वलनांक बढ़ जाता है। अगला सवाल है, स्टील की गैस कटिंग करने से पहले उसकी प्री हीटिंग किस तापमान तक करनी चाहिए? तो वह 90 डिग्री सेल्सियस पर तक करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, रेजिस्टेंस वेल्डिंग एक प्रोसेस है नॉन फ्यूजन टाइप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डंप इलेक्ट्रोड्स घटिया इलेक्ट्रोड और लंबी आर्क के कारण कौन सा दोष उत्पन्न होता है? तो वह है पोरोसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का गलनांक कितना होता है? तो वह होता है 1930 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला सवाल है हमारा, कास्ट आयरन और को वेल्ड करते वक्त किस धातु का फिलर रॉड प्रयोग किया जाता है? तो वह होता है सुपर सिलिकॉन कास्ट आयरन का। अगला सवाल है हमारा, राट आयरन को वेल्ड करने में किस धातु का फिलर रॉड प्रयोग किया जाता है? तो वह है तांबे की परत चढ़ी माइल्ड स्टील का। अगला सवाल हमारा, स्टेनलेस स्टील के लिए फिलर रॉड होता है स्टेनलेस स्टील का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्पॉट वेल्डिंग इलेक्ट्रोड की टिप होती है अलग अलग आकार की। अगला सवाल है, सीम वेल्डिंग में प्रयोग किए जाते हैं रोलर इलेक्ट्रोड का। अगला सवाल है, ब्रोज वेल्डिंग में पोस्ट हीटिंग की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीट्रिक प्रणाली में ऊष्मा की इकाई क्या है? कैलोरी। नेक्स्ट है हमारा, मोनल मेटल किन धातुओं का मिश्रण है? वह है तांबा व जस्ता का मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापमान को किसके द्वारा मापा जाता है? तापमान को थर्मामीटर के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग ऑक्सी हाइड्रोजन फ्लेम क्यों लाभदायक है? तो वह है यह धातुओं को ऑक्साइड नहीं बनने देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्ड सतह का पता किन चिन्हों द्वारा किया जाता है? तो वह है स्प्लीमेंट्री के द्वारा। अगला सवाल है, बुलबुले के रूप में बड़े छिद्र जो वेल्ड धातु से इसके ठोस रूप में आते समय रह गई गैसों के कारण पैदा होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं ब्लो होल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलर धातु के ऊपर बिखर कर गोलियों के रूप में जम जाने को क्या कहते हैं? स्पैटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तांबे की वेल्डिंग के लिए कौन सी फ्लाक्स का प्रयोग होता है? तो वह है कॉपर सिल्वर फ्लाक्स का प्रयोग होता है तांबे के वेल्डिंग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइप वेल्डिंग रॉड किसके उपयोग में आता है? तो पाइप वेल्डिंग रॉड पाइपों के जोड़ बनाने में काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइल्ड स्टील में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? तो वह है 0.05% से 0.3% तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील में सल्फर की मात्रा बढ़ाने से बढ़ता है भंगुरता का गुण बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माइल्ड स्टील के वेल्डिंग के लिए प्रयोग की जाती है न्यूट्रल फ्लेम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्ड कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? वह होती है 0.9% से 1.5% तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिलर रॉड का पिघलने का बिंदु बेस मेटल होना चाहिए, वह है 10 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांसा किन धातुओं का मिश्रण है? तो कांसा तांबा तथा टिन धातु का मिश्रण है। अगला सवाल है हमारा, मोनिल मेटल किन धातुओं का मिश्रण है? तो मोनिल मेटल निकिल, तांबा, जस्ता का मिश्रण है। अगला सवाल है हमारा, ऑक्सीजन सिलेंडर किस रंग का होता है? तो ऑक्सीजन सिलेंडर काला रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेती की टैंक रखी जाती है नर्म। अगला है, स्टील रूल बनाया जाता है स्प्रिंग स्टील का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आउटसाइड कैलिपर एक औजार है अप्रत्यक्ष मापी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेट वेल्डिंग एक वेल्डिंग है फ्यूजन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन तेल इंसुलेटर व कूलेंट दोनों का काम करती है? वह है ऑयल कूल्ड ट्रांसफार्मर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैच वाइस की साइज लिया जाता है जॉ की चौड़ाई से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लेम जलाने के लिए पहले किस गैस को छोड़ना चाहिए? नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसिटिलीन ऑक्सीजन की खबर हौज का रंग कैसा होता है? काला होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तांबे की वेल्डिंग में किस आर्क का प्रयोग किया जाता है? तो तांबे के वेल्डिंग में साल्ट आर्क का प्रयोग किया जाता है। वेल्डिंग विधि का विवरण दिया जाता है टेल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग सिंबल द्वारा पता चलता है जोड़ के प्रकार और वेल्ड फिनिश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऐसे सिंबल बनाया जाता है रेफरेंस रेखा के सिर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस वेल्डिंग समाप्त करने पर ब्लो पाइप में किस गैस को पहले बंद करना चाहिए? तो वह है एसिटिलीन गैस को पहले बंद करना चाहिए। अगला है, शियर किसका बना होता है? हाई कार्बन स्टील का। द्रव कार्बोराइजिंग में किसका घोल बनाया जाता है? सोडियम क्लोराइड, सोडियम साइनाइड तथा सोडियम कार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेट रिलीविंग में पोस्ट हीटिंग तापमान कितना रखा जाता है? तो वह है 590 डिग्री सेल्सियस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध लोहे व माइल्ड स्टील का स्ट्रक्चर कैसा होता है? वाटर टू कार्बाइड पाइप जैसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जोड़ में प्लेटों के सिरों को एक दूसरे के ऊपर चढ़ाकर रखा जाता है? लैप जोड़ का। अगला है हमारा, फ्लैक्स में आयरन पाउडर मिलाने से इलेक्ट्रोड की कुशलता कितनी अधिक हो जाती है? 10% अधिक हो जाती है। अगला है हमारा, डिजिटल कोड के आधार पर पहला डिजिट क्या दर्शाता है? फ्लक्स का प्रकार दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आर्क से उत्पन्न हुई गर्मी का तापमान कितना हो जाता है? तो हो जाता है 3400 डिग्री सेल्सियस से 4000 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथ द्वारा चलाए जाने वाले वेल्डिंग को क्या कहते हैं? मैनुअल मेटेलिक आर्क वेल्डिंग कहते हैं उसे। नेक्स्ट है, रिवर्स पोलैरिटी का दूसरा नाम क्या है? तो वह है पॉजिटिव। अगला है, स्ट्रेट पोलैरिटी का दूसरा नाम क्या है? वह है नेगेटिव। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रिक आर्क की खोज कब हुई थी? तो वह हुई थी 1801 ईस्वी में। नेक्स्ट है, स्ट्रेट पोलैरिटी में इलेक्ट्रोड नेगेटिव टर्मिनल के साथ जुड़ी होती है तथा उसमें कुल उत्पन्न ताप का मान कितना प्रतिशत होता है? 34%। नेक्स्ट है, शॉर्ट आर्क द्वारा सरफेस टेंशन को क्या किया जाता है? वह बढ़ाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी वेल्डिंग में आर्क बनाने के लिए कम से कम कितने वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है? तो 40 वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है डीसी वेल्डिंग में आर्क बनाने के लिए। नेक्स्ट है, वेल्डिंग में पंखा का क्या कार्य होता है? जनरेटर को ठंडा करने के लिए। नेक्स्ट है, जनरेटर आर्मेचर को किसकी सहायता से घुमाया जाता है? तो वह प्राइम मूवर के द्वारा घुमाया जाता है। नेक्स्ट है, मोटर जनरेटर सेट की कार्य कुशलता कितनी होती है? वह 60%। नेक्स्ट है, एसी आर्क वेल्डिंग की दक्षता कितनी होती है? 85%। नेक्स्ट है, डीसी वेल्डिंग की दक्षता कितनी होती है? 65%। सो फ्रेंड, ये थे हमारे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पार्ट 4 में हमने डिस्कस किया। अब तक पार्ट 4 बना चुके हैं। जिन लोगों ने पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 ना देखा हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। और जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के पब्लिश होते ही हम सेंड कर देंगे। सो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।